हेलो गाइस, टेरो विद मदर यूनिवर्स में आपका स्वागत है, कैसे हो आप सब आप सब आप सब अच्छे होंगे, खोश होंगे, अपने औरा को पॉसिटिव की वे होंगे गाइस, आज हम जो रिडिंग कर रहे हैं, उसका टॉपिक है, अगस्त का महिना आपके लिए कैसा रहने वाला है, आपके जॉब, केरियर, रिलेशन्शिप को लेकर, आपके हेल्थ को लेकर, अगस्त का महिना आपके लिए क्या शुबता लेकर आ रहा है, ये एक जनल रिडिं के गाइज हो सकता आपके साथ resonate करें ना करें जो बद आपके situation के according आपको resonate करती है तो से प्लीज रख लीजेगा बाखी को जाने दीजेगा तो देखते हैं अगस्त का महिना आपके लिए कैसा रहने वाला है ऑट्रेवल फोट्रांस्फरमेशन गईस जिस ट्रेवल के लिए आप पर पार कोशिशे कर रहे थे या फिर हो सकता है कि इसका पनतजार कर रहे ते का स्ट्रावल आपके लिए बहुत ज़रूरी था वह ट्रेवल बनने जा रहा है और यह होगा दूर यह कोई पास में नहीं हो सकता है जहां आप रहते हो वहां से कोई दूसरा डिस्टिक हो सकता है दूसरा स्टेट हो सकता है या इंडिया से बाहर का भी हो सकता है काइस कोई विशेश कारे को लेकर ना क्योंकि यहां पर यह बताया जा रहा है कोई विशेश कारे को लेकर आपका यह travel बनेगा और यह travel आपके लिए transformation लेकर आएगा और यह मुझे ऐसा लगता है काईस के August का month start होते ही 10 तारिक, 15 तारिक के बीच में ही यह travel आपके बनेगा गास और यह बेहर शुब रहने वाला है, यह बहुत protection आपको देगा आपके target को fix करने में, आपके target को achieve करवाने में आपकी मदद करेगा बेभी ऐसा लगता है कि जैसे business travel हो गया, किसी काम को लेकर हुआ कुछ कहा ना कुछ विशीश काम, कोई महत हो पूर्ण कार यह इस से आपका जुड़ा हुआ है और यह car यह पूर्ण होगा इस travel के अधार पर ही होगा है ना, यह कहीं न कहीं आपको पता है, तो ready रहना guys अगर किसी के इस travel से सम्मंदित किसी की call का आप इंतजार कर रहे हो, message का इंतजार कर रहे हो हो होगे, यह बहुत रहे हो, साथ में यह लग रहे हो सकता है, कोई धार्म करें किसी की यत्रा करो, और यह उची पहाड़ी जैसा इलाका होता, वहां पर व्याष्न देविमता का हो सकता है यह कोई दूर का ना ट्रेवल दार्मी किसल का वहां का भी लग रहा है तो यह तो है गाइस यह ट्रांसफर्मेशन लिखकर आ रहा है आपके लिए और प्रोटेक्शन लिखकर आ रहा है है ना मन शांत होने वाला है कास मैंनिफेस्टेशन आपके कंट्रोल में आने वाला है आपका दिमाग आप पर बहुत हावी हो रहा था हर चीज में नेगेटिव थॉट आई जाते थे यह फिर जो भी अपने बारे में अच्छा सोचने की कोशिश करते था ना अच्छा सोच नहीं प तो देखो, अब यहां पर क्या चीज गही जा रही है, कि अगस्त के मैने में एक प्रोटेक्शन जैसा आपको फील होगा, ऐसा लगेगा कि आप सुरक्षित है, आपको किसी प्रकार का भेहन है, किसी प्रकार का खत्रा नहीं है, मालिक न मुझे संभाल रखा है, ठीक है, और स सकता है, कि इतना बिलिव अगर किसी इनसान का कर्मा पर ये जस्टिस पर होने लगे, क्योंकि यहां पर ट्रंसफर्मेशन के बारे में भी और यहां पर आपके सुरक्षित होने के भाव के बारे में भी कहा जा रहा है, तो इतना पक्का है, कि एक जस्टिस की खबर आपको इस अगस्त के महिने में देखने को मिलेगी ही मिलेगी क्योंकि किसी का माइंट रिलक्स होते हुए एक शांती और पीस मिलते हुए नजर आ रही है है ना एक बात का ख्याल रखना काईस ये कार्ड दोनों मिलकर एक बात के बारे में फोकस करने के वारे में कहा रहे हैं कि जो टार्गेट आपका है ना उससे बटकना नहीं कुछ भी हो जाए कैसे भी परिस्तिप बने कोई आपको emotional ब्लैकमेल करने की कोशिश करे आपका जो टार्गेट है उससे बटकना नहीं है आपको जो इतने लंबे समय से एक बात को या एक जो यहाँ पर कहा चाराना है विशेश कारिय को लेकर आप आगे बढ़ रहे हो जिसकी विज़े से आपने बहुत तकलिफों का सामना किया है और जिस कार्य को लेकर लोगों ने आपके विरुद में बात करी है, आपके इमेज को लेकर आपको प्रभावित करने के कोशिश करी है, कहता ना कि बहुत नस्दीक में हो उस कार्य के संपन होने के मौके पर, है ना, कि वो कार्य बहुत जल्द संपन होने वाला है, वो आपकी मनों कामना बहुत जल्स पूरी होने वाली है तो ये भी वह सकता है गाइस की वो मनों कामना पूरी हो और आप ट्रावल करो कि मालिक मैंने कहां था आपको ये मनों कामना मेरी पूरी हो जाए तो मैं वहाँ आपके धार्मे के सल्था करने के लिए आँ मन्नत कहते हैं वो मांगी हुई होगी आपके तो इस वज़े से आपके आत्मा खुश होती हुई नजर आ रहे क्योंकि यहां पर दो-दो फिश है और दोनों मतलब यह फिश जो है ना वो हैपिनेस के बारे में खुशी के बारे में के सामने से चला कर रहा है हमारे पास खुशी आए उसके बारे में कहा जा रहा है और यहां पर भी बहुत सारे colors बहुत सारे colors यानि जिन्देगी का खुबसूरत होना मतलब जो चाहते हैं life में वो मिल जाना और यहां पर transformation की यह खुशी प्राप्ट होने के बाद में यह कामना पूर्ती के बाद में वो transformation होना guys और चील का बाजगा दिखने का sense यहीं है कि अपने target से नहीं बटकना है उस पर focus करना उस पर continue काम करते जाना और अब भी अगर यह career के समन्द में देखे तो job कर रहे हो, business कर रहे हो, जो कुछ भी काम आप कर रहे हो, online work कर रहे हो बिल्कुल अपने target पर focus रखना, यहना उस पर मेहनत करते जाना guys बहुत बड़ी success, बहुत बड़ी सफलता आपको दिखने को मिलेगी ठीके परेशान नहीं होना, अगस्त का महीना एक कदम आपको आगे बढ़ाने के लिए है guys आपके यू कहलो कि यह अगस्त का महीना एक chapter में आपको प्रवेश दिला देगा guys एक नए अध्याय में आपका प्रवेश होगा, जहां बिल्कुल सुरक्षा की भावना आपको फील होगी आपको डर नहीं लगेगा, जैसे एक चोटा बच्चा होता ना जो मां के अचल में कितना सुरक्षित फील करता है कुछ वैसा पहा हुआ आपके अंदर आएगा guys मन की इस्तिरता कहते है ना कि मन की भीचेनियों का दूर हो जाना मन इतना इस्तिर होना, इतना खुश होना अच्छी वाइब्रेशन फील होगी guys मतलब अभी मैं कैसे समझाओं आपको अगस्त के महिने में आपके मालिक के प्रती ट्रस्ट बहुत होगा आपको अच्छे अनुबाव बहुत जादा होंगे guys है ना मतलब आपकी उट्जा जो है FD में बहुत जादा रहने वाली है है ना, मेडिटेशन करने की तरफ या इनी चीजों की और guys अब मैं यह नहीं कहा रही है इसा नहीं होगा इससे अलग guys मानो आप इतनी पूजा पर करते हो नहीं करते हो डैली करते हो वह अलिग बात है है ना लेकिन यहां पर कहते है ना उन सब चीजों के अलावा अपना ध्यान को एक सर्वोच सत्ता पर किंद्रित कर देना और वो सर्वोच सत्ता आपको यह एहसास करवा है कि आप सुरक्षी तो आपको किसी प्रकार की चिंता नहीं है तो यही कहा जा रहा है guys कि कैसी भी परिस्तिती हो ना अपनी ध्यान को बटकने मत देना लाइफ में आगे बढ़ते रहना और definitely कुछ बहतर कुछ अच्छा होगा health से related issue जो है न वो दूर होंगी कमर में pain बहुत रहता है आपके कंदों में pain बहुत रहता है ना सर में दर्द बहुत रहता है तो इन चीजों में सुतार देखने को मिलेंगे आपको energy को पेचाना देखो यहाँ पर भी health और healing health का अच्छा हो ना healing आपको मिलने का इस कहाना मन के शांति आपको बहुत अच्छी महसूस हो कि guys परेशानिया जो भी है ना सबसे पहले health को लेकर आपके मन को लेकर गायस है तब भी तो किसी इंसान का माइंड पर control हो रहा है कि आपका माइंड जो अपको उल्जा रहा था आपका माइंड आपको जो दूविताय दे रहा था यहां जैसे situation होती है ना कि समस्या और समाधान है ना तो समस्या पर focus बाहर पर जा रहा था आप चाहती थे कि आपका ध्यान समाधान पर जाए लेकिन अपने दिमाग के आगे कोई बढ़ नहीं पा रहा था या फिर दिमाग कंट्रोल कर रहा था ना आपको आपके मन को उस इस्तती से बाहर आना कायस है क्योंकि इसका अगर deep meaning देखे ना कायस तो जैसा healing है ना कि मन की शांती का आना धीरे धीरे तनावों का दूर होना चीनताओं का कतम होना और क्यों होना जो यहां पर कहा जा रहा है कि protection की भावना का महसूस होना क्योंकि एक है transformation तो यहां का जा रहा है जीत पकड़ो कि मालेक पर believe रखकर आप आगे बढ़ो कि और life में सब कुछ अच्छा होगा और यही ठान कर रहोगे ना तो बहुत कुछ अच्छा हो जाएगा guys आपकी life में यह कह रहे है कि indirect way में जो sign आपको मिल रहे ह हैं आपको आपकी life में खुशी लाकर देने के लिए इंगित कर रहे हैं किसी प्रकार की blueprint तयार हो रहे हैं guys ऐसे लोगों की entry आपकी life में होगी अगस्त के महिने में जो बिलकुल आपके ऊच्छा से ना match करते हैं आपको ऐसा लगेगा कि दरपन सामने खड़ा है है ना कि मैं कुद को दरपन में देख रही हूं देख रहा हूं इतना guys अगर help भी मिलेगी ना तो इतनी अच्छी help मिलेगी यानि positive energy का life में आना होगा खुशी मनाना होगा guys देखे क्योंकि यहां पर कहां जा रहा है कि आपकी manifestation किसी बात को लेकर ना पूरी हो रही है अब क्या manifest किया है आपने है वो देख रहा है वो अगस्त के मैने में फुल्फिल हो जाएगा आपके आपके लिए योज नहीं बन रही है guys एक बात कहूं situation क्या है समझने के कोशिश करना situation आपकी life में अभी के समय में अभी के समय में आपको नबर का बहुत जादा नजर आना ब्रहमित वाले चीज़े दिखेंगे आपको, ऐसा लगेगा यह क्या हो रहा है और होगा पिल्कुल अच्छा गाइस, जो बिगड़ा हुआ दिख रहा है वो बिगड़ा हुआ नहीं होगा, वो बिगड़ेगा नहीं लेकिन उसके बदले में लाइफ में कुछ अच्छा हो ज समझे ना, तो मालिक की यूजनाई चलती है, हाना कहाना कि अगर कुछ लोग बहुत बड़े खिलहड़ी अपने को समझे की कोशिश करते हैं ना, फिर मालिक का खिल चलता है, और यहां पर यह समझ लो कि आप मालिक की प्रोटेक्शन में हो मालिक के नस्दी को दिल के समझ रहो ना, कितनी मासुय मिल से ना, यह बच्चा मालिक की तरफ देख रहा है, मालिक के रहे चिंता नहीं करो, बिलेव रखो, ट्रस्ट रखो, बुरा नहीं किया है, तो बुरा सोचो भी मत कुद के बारे में, कि कभी बुरा हो जाएगा, हाना, क्या कहा जाता, समय बड जवाब देगा, अगर आपने बुरा नहीं किया था आपके साथ, बुरा कभी भी नहीं होगा, हाना, लिखो, पावर बढ़ती हुई आपके गाइस, हाना, अच्छा कॉंफिदेंस का इस तर बढ़ते हुए, आत्मे विस्वास बढ़ते हुए, लाइफ में रिस्क का टिकर अपने आप में पावर फील होगी आपको, जैसे कहाना कुछ लोगों की एंट्री भी होगी, आपकी हेल्थ भी अच्छी रहेंगे, और जब हेल्थ अच्छी रहने लग जाते हैं, जब थोड़ा तनाव कम होने लगता है, तो अपने आप इंसान में रिस्क टेकर वाले भा करना पड़ेगा, क्योंकि हाला तो ने आपको ये बात को अच्छे से समझा दिया है, कि आपके लिए, मतलब आपका ख्याल कौन-कौन रख रहे हैं, या फिर आपके लिए कौन-कौन जी रहे हैं, यह सारे सिच्वेशन आपके सामने लग भग क्लियर हो गई है, तो कई ने कहते हैं, कि अपना बस्ता उठा कर कुछ चलो, कि अपनी केर कोद करो, अपने जीवन के लिए खुछ जद्व जायत करो, बस कुछ वैसे हाल आपके सामने है, और जब किसी इनसान को पता चल जाता है, कि अपना काम है, अपने को खुद को करना है, तो अपने अपन में परिष्टितितिों से लड़ने की, अपने अपना आप आप कर रहा है, जिए आपको कमजोर नहीं कर रहा है, जन्याप को जाहां पर लोगों ने कमजोरी नहीं, अब मुझे किसी प्रकर की कमजोरी के अधार पर नाच पर दबाव डाल कर देख लो, ऐसा होगा ही नहीं, क्योंकि मालिक वो इस्ट्राटेजी चला रहे हैं आपके लिए, कि आपके लिए कोई कमजोरी कमजोरी रही नहीं, आपके कमजोरी को ही तक्कर में किसी ने आपको देखकर लगा है अब समय लगा रहा है है ना जी यहाँ पर एक बात कहदू मैं अब ऐसा लग रहा है कि किसी को आप सोचने तक का समय नहीं दिया जाहेगा अब डारक्ट रिजल्ट अब डारक्ट जस्टिस डारक्ट न्याय होगा और यह देखो गया आप है दुर्गा कवच सुनना जाएज यह बहुत सही रहेगा क्योंकि यहाँ पर मुझे ट्राइंगल की एनर्जी जो है ना यह फिल हो रही है और एक प्रोटेक्शन जैसा मैंने कहा ना तो यह कवच के बारे में तो दुर्गा कवच सुनना आप परेजिता मता का स्ट्रोश सु लेना तीके अगर लगे नहीं सुन पा रहे हो कोई रिकत नहीं महाकाल का के दर्शन कर लेना उनकी फोटो डाउनलोड कर लेना है ना और महाकाल का के इस्ततियों से परे हो तो अंद विश्वसों से बहार निकलोगे, डर से बहार निकलोगे, एक दिन में इतनी इतनी बार प्रातना ही करनी है, या मेरी प्रातना सही से नहीं हुई है, मुझे फिर से करनी पड़ेगी, ऐसा कुछ भी नहीं है, एक काम और कर लेना, अगर आप कर अगर अपका दिल करें, है ना, कि अगर लगीना संगर्ष बहुत जदा चल रहा है, यह काम बन ही नहीं रहा है, यह तिरे-दिरे रुक-रुक कर काम बन रहा है, तो Saturday के दिन ना, पीपल के पेड़ पर सर्सो की तेल का दिया करके आओ, अगर तिल मिल जाते हैं, ब्लैक कलर की तिल मिल जाते हैं, तो तिल डाल करना करके आओ, वरना only सर्सो की तेल का दिया करके आओगे ना, वो चल जाएगा, अगर किसी प्राकार का पर रिन भी होगा ना, काईस कि जिसकी विज़े से भुकतान करना पड़ रहा है, समझ रहा हो ना, कोई पूर वो जो से सम्मंदित ह या किसी भी प्राकार का हो सकता है, पिछले जन्म के कर्मों का, तो ये उर्रिन होने में ये उपाई आग के काम हाता है, क्योंकि रन्ज़ों होते हैं, कही नहीं बंदे काम में एक बार रोड़ा डालने की कुशिश करते हैं, उससे फ्री हो जाओगे, तो ये आट सपतात कर क्योंकि कोई भी काम जब दिल से करता है न तो फलता है जब बढ़ दस्ति यह दबाव माकर करता है न वह फलता ही नहीं और फिर बाद में कहते हैं कितने उपए करने के बाद में भी कुछ नहीं हुआ माले को तो दिल से पुकार होगे न और दिल से उन पर शद्दा भाव रखोगे न सच में ऐसे ही देखना आपके तो जैकवाट लग जाएगा आपके तो ऐसे ही सब कुछ अच्छा हो जाएगा देखो यह फल गाइस यह फ्रूट्स आपके लिए कि यह आपके ट्रांसपॉर्मेशने जू अपनने बीटयस में दुक्धःत सब्सक्राइब इसके बारे मेसेजसे हैं यहां पर ने आपके करमा आपके मेहनत को हो ने करके जस्में में आपके त्कशा होगिए जैसे एक butterfly होती है ना वो butterfly बनने से पहले का उसका जो process होता है बढ़ा दुखदा ही होता है लेकिन उसे पाहर करने के बाद में उतनी मेहनत उतना कर्म देने के बाद में उसे butterfly को इतना खुबसूरत जीवन मिलता है है ना तो इस transformation जो आपने अब भी जेला है ना जो दुखदा ही था गाइस कश्टदा ही था जैसे बाहर निकलना आपके लिए बड़ा मुश्किल था उसे पार पाना बड़ा मुश्किल था उसका पूरा हो जाना और उसकी खुबसूरत ही आपकी life में आना गाई किस रूप मे वाले किसी प्रकार के कोई words काम में ना लिया जाए आप जो चाहते हो वो आपकी life में वो blessing आए गाईस आपकी energy जो powerful है उस energy को समझ पाओ हॉर्स के energy कहते है कि अब काम में तिवरता आना अब कारियों में गती पकड़ना और जैसा green color की यहाँ पर बहुत जादा है जो बिलक जल्स आपकी कार्यम है ग्रूत आपको दिलाएंगे आपकी बुद्धी आपका विवेक इतना आपकी समझ इतनी काम करेंगे आप जो काम करोगे बड़े शिदत से एकागर होकर काम करोगे और आपकी मेहनत रंग लाएगे गाईस आप चाहे कोई भी आपके काम पर बूरी नज़र रखने की कोशिश करें कोई आपकी काम बिगाड़ने की कोशिश करें उनके बुनके मनशाए पूरी नहीं होगी आपका अच्छा कर्मा है ना यह आड़े आएगा गाईस आपके चौंग की पूर्ती करने के लिए आपके कार्यों को बनवाने के लिए तो कुछ है हिडन ब्लैसिंग जो कईयों बार रिडिंग माई है ना गाईस कि आपके लिए यूनिवर्स ने कुछ हिडन ब्लैसिंग संजोकर रखी है वो देखना अगस्त के महीने मापको देखने को मिलेगी आपको इंजल्स नंबर बहुत ज़दे लिखेंगे गाईस लगातार में ल जहां कि अपने जोन से बाहर जाकरना कुछ करोगे गाईस लाइफ जो है ना वो झंप करने वाली है वो शिफ्ट करने वाली है तरणाने वाला है काहना यहां ऐसा लग रहा है एक नईडिस्टिर के शुरूत होगी गाईस कुछ हो सकता है कि एक बूरे पैटन से आप बाहर निकल जाओ हमेशा हमेशा के लिए हमेशा हमेशा के लिए कुछ अच्छा बदलाव आपकी लाइफ में आ जाए जो सुखद हो आपके लिए जो आपको खुशी प्रदान करे है ना कुछ बड़ा चींज होगा कास मीचर चींज होगा आपको ट्रिपल फाइफ के एनरजी जो है यह अगस्त में बहुत देखेगी तो एक बार कहता है ना जिदो जैसे इस दल दिल से बाहर एक कोई बहुत बड़ी मुसीबत से आप बाहर निकल जाओगे देखना इस मुसीबत आपको बहुत जकड़े हुए रखा वह था गाइस यह इससे आप बाहर नहीं आप आ रहे थे और बहुत लंबे समय से आपको ना बर्ड्स का जुंड दिखना है ना बार बार हो सकता है कि सपने में चांद का द एक message के बारे में कि आपने manifestation भी किया है और आपको सपने में भी दिखा है और यहां पर protection के बारे में कहां जा रहा है और यहां पर आपका situation से बाहर निकलने के बारे में आपकी life में big shift आने के बारे में है जंप कर जाना life कहाना एक इस तर लाइफ उपर उठती हुई नजर अब यह काम को लेकर भी है यह आपके सुक को लेकर भी है यह आपके happiness को लेकर भी है कि मन की शांती को लेकर भी है तनाव के खदम होने के बारे में दो चीज़े एक साथ चल रही है मेरे शेर अच्छे से समझना अच्छे से समझना मा काली ने आपकी life में चमतकार कर दिया ह अंड़्ड परसन् चमटकार कर दिया है क्योंकि यह डिडिंग इस और ही जा रही है कि माता की कृपा आप पर बरस चुकी है क्योंकि यहां पर दुखों की उल्टी गिंति और सुखों में ब्रदी की संकेर दिये जा रहे हैं मेरे नंबर इस वज़े से आपको बहुत जादा मेरे नंबर आपको दिख रहे हैं 2002 है ना आपको दिख रहे हैं 1881 यह अभी इन दिनों में 1818 3, 6, 9, यह दिख रहे हैं, 9, 6, 6, 9, यह दिख रहे हैं, हिनके पाइने कुछ, 1551, G Geneergy, 10055— 662— 1010— बहुत सारे numbers, G Гос, यह संकेत कुछ विशेश बात के बारे में कह रहे हैं, यह उस परीवर्तन के बारे में कह रहे हैं, और जिसको आप दिल से चाहते थे कि यह परिवर्तन मेरी लाइफ में आ जाए वो ट्रांस्फोर्मेशन जिसे आप अरशन हो गए थे कि मालेगा अब तो इस सिचुशन से बाहर निकाल लो कि कोई अपने पिछले कर्मों का हिसाब कितब लगा रहा है कि मैंने ऐसा क्या किया होगा पिछले जनम में जो इतना भुकतन करना पड़ा है इतनी लाइफ कट गई लेकिन अभी तक में ना पैटर्स खतम नहीं हुए सबक खतम ने में पता नहीं कब खतम होगे हो गए खतम है ना हो गई परेशान या खतम दुख खतम हो गए आत्माने ना सब कुछ ऐसे रणों से उर्रण हो चुकी है परेशान नहीं हो अब अब तुदको दुआ दो सच में कि अब सुखी रहो और देखना यहीं चीजे लाइफ में होगी अब कहा ना कि अब आपकी लाइफ में कोई दिक्कत नहीं है प्रोटेक्शन है किसी प्रका का ब्लैक मैजिक आप पर हवी नहीं हो सकता कोई कितना भी आपने आपको ना को नहीं पहुचेगा आपको उनकी आयू को लेकर उनके स्वास्त को लेकर अगर मन दुखी होता है परेशानों कि किसी ने ब्लैक मैजे कर दिया बच्चों पर चिंता ना करो सब ठीक है सब प्रोटेक्शन में है अगर उन्होंने कुछ गलत कर्मा किया है उन कर्मों के आड लेकिन अगर आपको उनकी आयू को लेकर उनके स्वास्त को लेकर मन में डर रहता है तो उस डर से बाहर आ जाओ ठीक है बाकी अपना अपना कर्मा है क्योंकि चैन के इस्ततिया मालिक सब के सामने रखते है है जो इंसान जिस बात कर चैन करता है वो उसका कर्मा निर्धारि यहां पर यह guidance आये गाइज, यह guidance यही कह रही है कि किसी को साजेदार बना करकर काम करने के बारे में मंच्छा आती है ना दिमाग में, कि मैं किसी को अपनी टीम का हिस्सा बना लूँ और वर्क करूँ, वह सकता आपको आपशक्ता हो ऐसे लोगों की, अभी अगस्त के मौहने में थोड़ा सार ऐसे लोगों को चूस करने में सावदाने बरतना कारश है ठीक है देखो मैंने यहां पर कहां कि एनरजी पॉजिटिव एनरजी भी आपकी लाइफ में आए कि जो आपको हीलिंग देने में हैं आपकी मदद करें कि वह मैसेज अलग था है ना जो यहां पर कहा जा रहा हैं की वर्क प्लेश पर बिजनस को लेकर काम को लेकर अगर आपके मन मे आता है साजे धार होकर किसी के साथ मिल कर काम करें या फिर किसी को अपनी टीम का ichसा बनाए कि कोई कि लेड लेड करो टो ऐसे क्यों ख चैह करते समय किसी नई इंसान का अपने काम में साथ लेने से पहले गाइस, उनके बारे में अच्छे से तहकीकात करना, उनके बारे में अच्छे से छान भी न करना, उसके बाद में अपने काम में किसी को, अपनी टीम का किसी को हिस्सा बनाना गाइस, अगस्त के मुईने में इस बात का आपको ख्याल रखने की बहुत आफशकत ये मेसेज, इस मेसेज का खया लगना, ओके, ये दिखो, किस प्रकार का सपोर्ट, पूरी का इनात का सपोर्ट, आपके दिल को हील करने के लिए, मालिक ना आपके लिए बहुत बड़ी कुछ बात सूची है, कोई बहुत बड़ा ट्रांस्वर्मेशन सोचा है, ये दुनिया हैरान रहेगी गाइस देखना, कुछ ऐसा कर जाओगा आप अपने लेखने, आप कोई और ये लूप दिखाओगी गाइस देखना, ये आहां भी हो जो अपनी एनर्जे से अन्बिग्य हो, और ये अगस्त के मैने मैंना कहा न, ये फाइफडी में, और यहां पर ये मैसिज भी आ गया, कि आपकी उर्चा वह फाइफडी में बहुत रहने वाली हैं, बहुत कुछ अलग एकस्पीरिएंस आपको होगा काइस, और बहुत सरे इंजल्स का आपको सपोर्ट मिलेगा, आहर ऺज्डर्रा आपको सपोर्ट मिलेगा, जो हर प्रकार की नकार आग मकताओं को खतम करने में और आपके ट्रांसफर्मेशन सुकत बनाने में आपके मदद करेंगे काई से आपका यूनिवर्स के साथ कनेक्शन आपके मन में जो भी प्रकार के सवाल आएंगे ना उन सवालों के जवाब देखना दो दो तीन तीन दिन में आपको मिल जाएंगे आपको बहुत लंबे समय तक इंसर नहीं करना पड़ेगा कि जैसे में एक काम करूँ या नहीं करूँ है ना मालिक प्रीस मेरी हल्प करो ना मतलब मन में आई कोई बात समझ रहो ना कि उर्जा कि इस प्रकार के रहेगी कि मन में कोई बात आई आप शाहिए बोल कर प्रातना नहीं करोगे लेकिन मन में सोचोगे और आपको उसका दो तीन दिन में आइंसर मिल जाएगा किसी भी प्रकार से काईस किसी भी प्रकार से और जैसा यहाँ पर कि कोई नए इंसान को अपनी टीम का इससा बना उना अगर समझ मен भी नहीं आए आपको एना एक तरीका बताओं कि अगर मान लो आपको समझ में नहीं आए तो मन में सोचना, मालेक से प्रातना करना मन में कि मलिक ये इंसान मेरे लिए सही है या नहीं है दो तीन दिन में आपको पता चल जाएगा ऐसे इंसान के बारे में कि इनको अपने टीम का हिस्सा बनाना है या नहीं बनाना है ऐसा नहीं है कि किसी को नहीं बनाना है लेकिन जो सही इंसान है ना उनके बारे में आपके आत्मा आपके intuition किस सपने के थ्रू आपको पता चल जाएगा लेकिन पता चल जाएगा मतलब आपके answer आपको शिगरता से मिलेंगे है न तो इसका मतलब क्या है life कितनी आसान रहने वाली है एक जो उल्जन भरा दिमाग है न उससे आप पहर आ जाओगे कारे करने में आपको मदद मिलें कि basically मिलें आसले से देखना a अपना पैसा इसमें इन्वेस्ट करना है नहीं कना है शुर्क्षित करंपको आपको आपके करना आपको प्राइप फिश्य शब्ड का प्रस्वाव पड़े अगर आपको लगता है कोई इंसान आपकी लाइफ में ऐसा है जो आपके लिए एनी टाइम बुरे शब्द बोलते रहते हैं और आपको डर लगता है कि ये इंसान जब भी देखो ना बुरे शब्द बोलते रहते हैं गलत उड़ या सेंड करने की कोशिश करते हैं तो उनसे गबराने की कोई अवशकता नहीं है कहाना तंत रहो मंत रहो किसी प्रकार की नकारात्मक्तों सब मालिक के अंडर में है एक सरूच सत्ता पर बिलीव करो है ना वो आपको हर प्रकार से सुरक्षित करेंगे ऐसे नकारात्मक्ता से ऐसे बुरे शब्दों से आपकी रक्षा करेंगे आपकी लाइफ के किसी भी हिस्से पर ऐसी नकारात्मक शब्दों का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा ठीक है ना और यहाँ पर कहा जा रहा है गाइस कि आपको जो मालिक के द्वारा गिफ्ट मिला है, कोई ब्लेसिंग मिली है ना, पावर मिली है ना, उसको आप रिमेंबर कर लोगे गाइस, अपने एनरजी को पहचाने की कोशिश कर लोगे, देखो यहाँ पर भी लिडर्शिप और डिसि जारों को, यानि यह अगस्त का महिना आपकी वैल्यू को भी बढ़ा रहा है, आना, आपकी बात का पलड़ा ना, आपकी शब्दों का पलड़ा भारी रहेगा, क्योंकि आप इतनी सपर्ष्ट और इतनी कम शब्दों में इतने अच्छे से बात को रुखोगे, फैसले आप सुना होगे ना, यह फैसला किसी प्रकार का दोगे ना, वो इतना क्लियर होगा, जिसमें दूर दूर तक कहते है ना, एक परसंट का भी एक परसंट नुकसान ना नजर आए, वो वाली, इतना प्रक्टिकल होकर ना, आपका फैसला जाएगा, यानि एनरजी कितनी बैलंस मे आना, तभी manifestation जो है ना, वो अच्छे से सफल हो पाती है, तभी इच्छा शक्ती जो है ना, वो काम कर पाती है, और miracle आता है, और यह क्यों होता है, क्योंकि इंचल तेको इतने सारे, इतने सारे, सारे, we are the world, है ना, हम सब साथ में हैं, यह इंचल आपको बताना चाहते हैं, यह आपको समझाना चाहते हैं, तभी आप अपनी power में आओगे, आपको heal करने में, और आपकी उर्चा को विक्सित करने में, develop करने में, सारे इंचल आपकी मदद कर रहे हैं, क्योंकि आप अपने आप नहीं कर पा रहे हो, आपने कितनी बार कोशिश करी होगी, कि मैं meditation करो, कुंडली अविकन करने की कोशिश करो, सबर्दस्ति का कभी नहीं करना, कुंडली अविकन चो होते हैं, वो खुद होती है, समय परिष्टिते इंसान की कर देते हैं, वहाँ पर अपनी तरफ से प्रकति के साथ छेड़ाड करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, हमें ध्यान क्रशन करने का चाहिए, ताकि हमारे उटे संतूलीत रहें, हमें फैसले लेने में दिक्कत ना आए, हमें सही गітलत की बैद, थो इसके लिए धियान करना चाहिए, मेडिटेशन करना चाहिए ताकि हमारे गुसाा शांत हो को चाहिए. ठीक है ना तो आपकी उर्च भी बैलेंस में आ रही है और आप पावर में भी आ रहे हो और देखना म्यूजिक सुनना यह सब आपको बहुत पसंद आएगा कुछ healing मालिक आपके लिए करेंगे कुछ heal आप अपनी तरफ से भी होने की कोशिश करोगे ठीक है और एक और चीज गाईज कि ना केवल अपने creativity को पहचानते हुए आप उस अपने creativity से संब्धि जो blessing आपको मालिक ने दे रखी है ना जो creativity मालिक ने आपको दे रखी है ना उस से समंदित और ज्यादा से ज्यादा ज्यान प्राप्त करने के बारे में आपका ध्यान जाएगा गाईज यह चीज़ा आपके साथ होगी है स्प्रीम यह कार्ड कहता है magician की power में आना क्योंकि सब कुछ परिस्थित्य माइंड सब कुछ आपकी कंट्रोल में आ रहा है काईस आपकी लाइफ में रोशनी आ रही है आपकी लाइफ में पैसों को लेकर चेंटाय दूर हो रही है आपकी लाइफ में रिष्टों नातों को को लेकर चेंटाय दूर हो रही है सबसे पहले आपको healing मिल रही है तो मन के शांती का मिलना और सबसे बड़ी बात कि इन सबसे परे आपका ध्यान इंचीजों पर जाएगा ने इन सबसे परे आपका ध्यान जाएगा universe की सथ connection को लेकर गाईस कि जैसे कुछ चीजे सुधरती हुए आपको नजर आएगी ना कोई चीजों में justice आपको नजर आएगा ना कोई खुशी आपको मिलती हुए नजर आएगी ना इनकी तरफ आपको आपका ध्यान जाएगा गाईस लेकिन इन सबसे उपर जैसे एक कभी इन चीजों के लिए आप दोड़ रहे थे और आज य ना रूमर ना उन पर ट्रश्ट का बढ़ना उनको एहसास करना गाईस कि ये सब चीजे ना मालिक ने मेरे लाइफ में करी है आस्ता इतनी बढ़नी किसी इंसान की तब ही डर दूर होते हैं गाईस हम इंसानों का support पाकरना हमारे मन में 100% डर दूर नहीं होता इतना कोई magician के पावर में इतना कोई powerful अपने आपको नहीं समझ पाता जब पूरी स्रिष्टी का मालिक हमारे साथ होते है ना तब हमें ये एसास की होती है गाईस है ना तो सारी माम लोग को लेकर ना एक एक शेत्र को लेकर आपकी लाइफ में ठीक होने की तरफ आपकी यातरा चल पड़ ना कसना जाइए तो उस भाव को आपने अच्छे से समझ लिए कि ये एक लाइन मेरी लाइफ के हर शेत्र को लेकर मुझे क्या समझाना जाती है और लाइफ के सबक ने मुझे क्या समझाया है उन चीजों को दिमाग में रख कर आगे बढ़ना है ना तो किसे को इंसान क्या अ हिच्छा पूर्ति हो तो ठीक है ना पूर्ति हो तो कोई दर्दवाली बात नहीं है हुआ लेकिन असका मतलब यह नहीं कि आपके नहीं कि बोह कर रहे कि शायद आज आप नहीं मांगते होगे या आज ये प्रेयर नहीं करते होगे लेकिन कभी आपने बड़ी शिदत से की है और शिदत से कहा है माले को मुझे ये प्लैसिंग चाहिए अपने लाइफ में और उन्होंने आपको दी दिये वो पर उसका राइट टाइम अब आया है काईस है है ना ओकी अब दुख दर्द सारे खतम हो रहे हैं अब किसी प्रकार के आसों आपकी लाइफ में नहीं आएंगे आपके आँखों में नहीं आने वाले हैं ठीके आप जो इस ट्रक्शिचुशन में थे ना जो यहां पर भी काड़ है तो बता दिया था ये वाला का कि उसे जंप करके आपको बाहर निकला जा रहा है तो अब जो इस्ततीमा फसे हुए थे इतने साल तक में इसकी संभावना है काईस की यह अगस्त के मैने में इस सिचुशन सा बाहर निकल जाओगी काना एक पैटर्न खतम होते हुए नजर आ रहा है वो मालिक की कृपास है वो पैटर्न खतम हो जाएगा तो निश्चिंत रहना आपकी यहात्रा वाके में बहुत बड़े मेजर चेंजिस की और आगे बढ़ रही है बहुत बड़े ट्रांस्वर्मेशन बहुत बड़ा मिरेकल अपनी लाइफ के लिए लेकर आने के लिए आगे बढ़ रही है कभी अच्छा हो सकता है अब कहां ना कि अब इसके बारे में क्या कहूं मैं गाइज आपको कि आपका जितना भाव अच्छा रहेगा जितनी आपकी और शे सकाराथमक रहेगी दो दिन में मिलने वाले खुशी एक दिन में मिल जाएगी हम कह रहे हैं कि अगस्ट के 10 से 15 दिन के अंदर, starting के 10 से 15 दिन के अंदर अंदर आपके लाइप में होगा, क्या पता अगस्त स्टार्ट होते ही, एक दो दिन में हो जाएगा, अपनी उर्जा को इतना अच्छा रखो, इतना सकार आतमक रखो, है ना, और इंतजार मत करो, बस माली पर ट्रस्ट करो, खुद पर ट्रस् आपको पसंद आए, अगर आपको पसंद आए, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को कॉमेंट, लाइक, शेयर कीजिए, मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट रिडिंग में, तब तक के लिए, बाई